Hello friends, welcome back to our YouTube platform Vk Learning Hub. Hope you are doing well. तो यहाँ पर दोस्तों CSIR की तरफ से रिक्रूटमेंट निकल कर सामने आई है। सभी डिप्लोमा ब्रांचेज जो हैं दोस्तों यहाँ पर एलिजिबल रहने वाली हैं। तो ये वीडियो आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगी, प्लीज़ इसे अंत तक देखें। एंड साथ ही मैं आपको एक और चीज़ बता दूँ दोस्तों, CSIR एक गवर्नमेंट जॉब आपको अपॉर्चुनिटी देती है, साथ ही आपको इसमें काम करने का मौका मिलेगा, जिसकी फुल फॉर्म यहाँ पर है दोस्तों central mechanical engineering research institute. साथ ही हम इसमें बात करेंगे दोस्तों कंप्लीट इसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन के बारे में, वन बाय वन जानेंगे सभी इंपॉर्टेंट चीज़ों के बारे में। वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं दोस्तों, यहाँ पर एक्सपीरियंस भी रिक्वायरमेंट मांगा गया है। अगर आपके पास एक्सपीरियंस नहीं है तो इस वीडियो को आप स्किप भी कर सकते हैं, अदरवाइज आप किसी को सजेस्ट भी कर सकते हैं। इसके साथ ही मैं एक और चीज़ कहना चाहूँगा दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर ले ताकि ऐसी रेगुलर अपडेट्स आपको मिलती रहें। एंड साथ ही हमारी रेगुलर वीडियो से आप कनेक्टेड रहें। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें जितना हो सके, ताकि औरों की भी हेल्प हो सके। तो चलिए गाइस, बिना देर के इस वीडियो को शुरू करते हैं। जैसे कि आप देख पा रहे हो हैं दोस्तों, हम ऑफिशियल वेबसाइट पर इसके आ चुके हैं। यहाँ पर आपको दोनों लिंक मिलेंगे, एक तो आपको यहाँ पर पूरा ऑफिशियल नोटिफिकेशन डाउनलोड करने का और साथ ही अप्लाई करने का लिंक भी यहीं पर दिया गया है। यहाँ तक पहुँचने का जो रास्ता है दोस्तों वो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो लिंक दिया गया है उस पर क्लिक करके आप यहाँ पर पहुँच सकते हैं। तो चलिए इसको ओपन कर लेते हैं और देखते हैं इसमें क्या कुछ दिया गया है। तो जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, CSIR central mechanical जो इंजीनियरिंग रिसर्च इंस्टीट्यूट है दोस्तों, इसने एडवर्टीजमेंट नंबर चार दो हज़ार इक्कीस के माध्यम से इस रिक्रूटमेंट को जारी किया है। यहाँ पर सबसे पहले दिया गया है दोस्तों, जिसके बारे में हम बात करेंगे जो इंपॉर्टेंट है, लास्ट डेट। दोस्तों लास्ट डेट आपका जो सबमिशन हो रहेगा ऑनलाइन एप्लीकेशन का वो बीस बारह दो हज़ार इक्कीस के पाँच बजे शाम तक रहने वाला है, मतलब बीस दिसंबर तक आप अप्लाई कर पाएंगे। साथ ही ये चीज़ इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान में रखेंगे। बाकी ये आप पूरा ऑफिशियल नोटिफिकेशन है दोस्तों, जिसको आप यहाँ पर रीड कर सकते हैं। एंड साथ ही अगर आप चाहें डाउनलोड करना तो उसके अलावा आप लिंक के थ्रू भी जा सकते हैं जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। यहाँ पर एक और चीज़ जो इंपॉर्टेंट दी गई है वो है कि ये जो पोस्ट है दोस्तों वो टेक्निकल असिस्टेंट की रहने वाली है। साथ ही आप कैसे अप्लाई करेंगे उन सभी को हम वन बाय वन जानेंगे। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे ये पूरा ऑफिशियल नोटिफिकेशन आपके सामने है। इसकी जो वेबसाइट है दोस्तों वो इन्होंने यहाँ पर दे रखी है W W dot dot C M E R I dot R E S dot in. इस पर जाकर आपको जो भी जानकारी लेनी है या आपका डाउट हो तो वो आप यहाँ पर कंसर्न कर सकते हैं। साथ ही यहाँ पर हम बात करेंगे डेजिग्नेशन की, जो पोस्ट है दोस्तों टेक्निकल असिस्टेंट की, इसमें number of post, total number of post जो है दोस्तों वो बाईस पोस्ट हैं, जिसमें अनरिजर्व की बारह हैं। बाकी आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे अपने अकॉर्डिंग। साथ ही हम बात करें यहाँ पे पे स्केल काफ़ी अच्छा रहने वाला है दोस्तों, लेवल सिक्स का, जिसमें पैंतीस हज़ार चार सौ आपका बेसिक पे बनता है। एंड यहाँ पर जो आपकी सैलरी बनने वाली है वो पचास हज़ार से ऊपर देख सकते हैं आप यहाँ पर दी गई है। साथ ही इन्होंने अपर एज लिमिट को भी दिया गया है, तो अट्ठाईस साल जो है दोस्तों आपका अपर एज लिमिट यहाँ पर रहने वाला है। इसके अलावा क्या इंपॉर्टेंट है वो हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों साफ साफ इन्होंने बोला है। एंड यहाँ पर अगर हम Name of post technical assistant में जाएँ तो यहाँ पर वन बाय वन दिया गया है। टेक्निकल असिस्टेंट जो है दोस्तों आपका मैकेनिकल के लिए, यहाँ पर आपकी क्या एजुकेशनल क्वालिफिकेशन एसेंशियल रहेगी, साफ बोला गया है दोस्तों diploma in mechanical production engineering, इसमें तीन साल का आपका पूरा डिप्लोमा होना चाहिए साठ परसेंट से ऊपर मार्क्स के साथ। साथ ही दोस्तों आपका दो साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, किस किस चीज़ में, एरिया भी आपको यहाँ पर दिया गया है, थ्री डी कैड में, मॉडलिंग में, मशीनिंग में, साथ ही ड्राफ्टिंग में, सी एन सी में एंड कास्टिंग में। इन चीज़ों को आपने नोट कर लेना है दोस्तों, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगर आपके पास एक्सपीरियंस नहीं है तो आप इसमें शायद जो है एलिजिबल नहीं रहेंगे। एंड साथ ही यहाँ पर लेवल सिक्स का जो है आपका पे मैट्रिक्स रहने वाला है, उन चीज़ों को भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। जॉब डिस्क्रिप्शन आप यहाँ पर देख पाएंगे अपने अकॉर्डिंग। साथ ही दोस्तों इसके लिए जो वैकेंसीज डिटेल है वो आप ऊपर पढ़ पा रहे होंगे। तेरह पोस्ट टोटल हैं दोस्तों, जिसमें सात अनरिजर्व की हैं, बाकी आप यहाँ पर अपने अकॉर्डिंग देख पाएंगे, ओबीसी की चार हैं। इसके अलावा नेक्स्ट पढ़ते हैं जो इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर अगर हम बात करें तो इलेक्ट्रिकल के लिए भी है दोस्तों, मैकेनिकल के लिए भी है, इलेक्ट्रिकल के लिए भी है, इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए भी यहाँ पर है। तो यहाँ पर डिप्लोमा होना चाहिए आपका इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रॉनिक्स में। साथ ही दो साल का जो आपका एक्सपीरियंस रहेगा दोस्तों वो सिस्टम डिज़ाइन, माइक्रो कंट्रोलर, साथ ही सेंसर्स या डाटा एक्विजिशन सिस्टम में आपका दो साल का एक्सपीरियंस मांगा है यहाँ पर, वो भी आपके पास होना चाहिए। पे स्केल सभी का सेम रहने वाला है, टेक्निकल असिस्टेंट सबके लिए सेम रहने वाली है जो पोस्ट है आपकी। बाकी आपने अकॉर्डिंग यहाँ पर रेलेवेंट देखते जाएंगे एंड इस फॉर्म को समझते जाएंगे, यहाँ पर दिया गया है। नेक्स्ट है सिविल इंजीनियर्स के लिए दोस्तों, जहाँ पर आपके नंबर ऑफ पोस्ट सिर्फ दो हैं, एक अनरिजर्व में और एक ओबीसी में। तो ये यहाँ पे दोस्तों सिविल इंजीनियर जो जिन्होंने साठ परसेंट से ऊपर डिप्लोमा है, साथ ही दो साल का एक्सपीरियंस है, अपने रेलेवेंट जो एक्सपीरियंस है किस में मांगा है, किस एरिया में, वो आप यहाँ पर रीड कर सकते हैं। पूरा ऑफिशियल नोटिफिकेशन है जिसको आप यहाँ पर पढ़ पा रहे हैं। आगे बढ़े तो आगे यहाँ पर दिया गया है दोस्तों एसेंशियल एजुकेशन फॉर द, यहाँ पर दोस्तों इलेक्ट्रिकल इंजीनियर के लिए फिर से दिया गया है और आप इन दोनों में अप्लाई कर सकते हैं अलग अलग फॉर्म के माध्यम से। फीस के बारे में डिस्कस करेंगे आगे चलकर। नेक्स्ट अगर हम बात करें, नेक्स्ट आपको यहाँ पे ऑटोमोबाइल सेक्टर के लिए भी दिया गया है। अगर आपने ऑटोमोबाइल में डिप्लोमा कर रखा है तो भी आप इस पोस्ट के लिए एलिजिबल रहेंगे। एंड यहाँ पर जो दो साल का डिप्लोमा है किस एरिया में, वो आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे, इसमें मांगा गया है। नेक्स्ट अगर हम बढ़ें, क्या इंपॉर्टेंट कुछ जनरल इंस्ट्रक्शंस आपको दी गई हैं, ये आप यहाँ पर रीड कर पा रहे होंगे, स्क्रीन पर आपके सामने है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्या चीज़ है वो आप देख लेते हैं। अदर कंडीशंस आपको कुछ यहाँ पर कंडीशंस दे रखी हैं जो इंपॉर्टेंट है। लास्ट डेट को जरूर से याद में रखेंगे, बोलेंगे नहीं। बीस बारह दो हज़ार इक्कीस जो है इसके लिए लास्ट डेट रहने वाली है। इसके अलावा जो सभी इंस्ट्रक्शंस हैं वो आप यहाँ पर रीड कर सकते हैं। वन बाय वन हम इस पूरे ऑफिशियल नोटिफिकेशन को यहाँ पर देख रहे हैं। रिलैक्सेशन की बात करें तो जो आपको नॉर्मल रिलैक्सेशन मिलता है वो आप यहाँ पर देख पाएंगे। एस सी एस टी के लिए पाँच साल, तीन साल ओबीसी के लिए, वो सब अपने एज पर गवर्नमेंट रूल यहाँ पर दिया गया है। नेक्स्ट अगर हम देखें तो दोस्तों नेक्स्ट क्या चीज़ इंपॉर्टेंट है उस चीज़ की अगर हम यहाँ पे बात करें तो आपका मोड ऑफ सिलेक्शन आ जाता है दोस्तों। कैसे आपका मोड ऑफ सिलेक्शन, क्योंकि इसमें ज़्यादातर कुछ दिया नहीं गया है। तो यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ बता दूँ दोस्तों, यहाँ पर साफ साफ बोला गया है जो सिलेक्शन होगा दोस्तों वो आपका ट्रेड टेस्ट या फिर स्किल टेस्ट, मतलब एक रिटन टेस्ट होगा। सिंपली लैंग्वेज में अगर मैं आपको बताऊँ, एक रिटन टेस्ट होगा जिसके अकॉर्डिंग आपका मेरिट लिस्ट के बेस पे आपका यह सिलेक्शन होने वाला है। और यहाँ पर साफ लिखा है दोस्तों, there would be no interview for the post. इसके लिए कोई इंटरव्यू नहीं होने वाला है, सिर्फ आपका रिटन टेस्ट होगा जिसके बेस मेरिट आएगी एंड आपका सिलेक्शन हो जाएगा। तो यहाँ पर आप काफ़ी अच्छी जॉब अपॉर्चुनिटी है। अगर आपके पास दो साल का एक्सपीरियंस है तो प्लीज़ इसे ज़रूर से अप्लाई करें इस पोस्ट के लिए दोस्तों, क्योंकि इसमें जो रहने वाली फ़ीस है वो भी काफ़ी मिनिमल है। मोड ऑफ सिलेक्शन आपने जान लिया है दोस्तों, यहाँ पर कुछ इस तरह से आपका सिलेक्शन होगा। एंड बाकी यहाँ पर बोला गया है दोस्तों, आप यहाँ पर देख भी पाएंगे जो इसका सिलेबस है दोस्तों वो कुछ ही दिनों में या कुछ टाइम बाद यहाँ पर आपको बता दिया जाएगा। साइट पर, इस साइट जो साइट मैंने वेबसाइट आपको बताई है उस पर आप विजिट करके देख पाएंगे। कुछ दिनों में इसका जो है सिलेबस वगैरह सारा पैटर्न भी आ जाएगा। नेक्स्ट हम बात करें हाउ टू अप्लाई में, तो कैसे आप अप्लाई कर सकते हैं। तो जैसा कि वेबसाइट आपको बताई है W W dot C M E R I dot R E S dot in पर आपको जाना है एंड वहाँ पर जाकर आपको लिंक मिल जाएगा, या फिर आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, डायरेक्ट वहाँ से जाए एंड अप्लाई कर सकते हैं आपको, जैसे कि मैंने बोल दिया है। क्लोजिंग डेट आपको बता दी है बीस बारह दो हज़ार इक्कीस है। और क्या इंपॉर्टेंट चीज़ है दोस्तों, एक नॉन रिफंडेबल जो आपकी एप्लीकेशन फ़ीस होती है वो सिर्फ सौ रुपये है। एंड यहाँ पर आप देख सकते हैं वो भी सिर्फ जनरल ओबीसी के लिए, बाकियों के लिए जो है तो यहाँ पर कोई फीस नहीं ली जाएगी, सिर्फ सौ है, मिनिमल है काफ़ी। तो इसे आप अगर आप एलिजिबल हैं तो इसे आप ज़रूर से अप्लाई करें। नेक्स्ट हम बात करें क्या इंपॉर्टेंट है दोस्तों, और यहाँ पर एक और चीज़ जो दोस्तों काफ़ी खास दी गई है वो है कि आपको जितने भी सर्टिफिकेट्स डॉक्यूमेंट्स हैं, जो भी आप फॉर्म फिल करते वक्त जो भी आपका डॉक्यूमेंटेशन लगेगा उन सभी की आपने फोटोकॉपी करवानी है, उन पर अटेस्टेड करवाना है, सेल्फ अटेस्ट, एंड देन उसको दोस्तों पोस्टल के माध्यम से, पोस्ट के माध्यम से भी इनको भेजना है। उसका एड्रेस यहाँ पर दिया गया है दोस्तों, देख पाएंगे द एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर जो है दोस्तों दुर्गापुर वेस्ट बंगाल, वहाँ के लिए इसको पोस्ट करना होगा। उन सभी चीज़ों को कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स होंगे वो भी यहाँ पर दिए गए हैं, उनको हम यहाँ पर देख लेते हैं। पूरा ऑफिशियल नोटिफिकेशन आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे। ये है दोस्तों, following documents must be attached along with the print out of the application form. And यहाँ पर जो फीस की रिसिप्ट होगी दोस्तों उसको भी आपने अटैच करना होगा। सौ रुपये यहाँ पर मात्र इसकी फ़ीस रहने वाली है। बाकी आप यहाँ पर रीड कर पा रहे होंगे, आपके सामने है। तो ये पूरा ऑफिशियल नोटिफिकेशन था जिसको हमने वन बाय वन देख लिया है दोस्तों, और उम्मीद करते हैं ये काफ़ी आपको यूज़फुल हेल्पफुल लगा होगा। CSIR की तरफ से ये रिक्रूटमेंट थी जो भी हाल ही में आई है, जिसकी लास्ट डेट दोस्तों बीस बारह दो हज़ार इक्कीस रहने वाली है। बाकी आप यहाँ पर शॉर्ट में देख सकते हैं इसकी जितनी भी वैकेंसी डिटेल है उन सभी को आप यहाँ पर नोट कर लेंगे, और उम्मीद करते हैं वीडियो आपको काफ़ी यूज़फुल लगी होगी। और आपके लिए नहीं भी थी तो प्लीज़ इसे शेयर करें अपने फ्रेंड्स में, क्योंकि किसी के लिए भी हेल्पफुल हो सकती है। तो चलिए गाइस, इस वीडियो में हम इतना ही रखते हैं। साथ ही मैं आपको एक और चीज़ बता दूं, अगर आप monthly session से नहीं जुड़े हैं तो दोस्तों यहाँ पर आपका यूट्यूब पर monthly session आपको जो है Current Affairs का मिल जाता है, क्योंकि हर इंपॉर्टेंट एग्जाम के लिए काफ़ी ज़रूरी रहता है, तो उसे भी आप ज़रूर से देखें। ए टू जेड उसमें Current Affairs के क्वेश्चन हम डिस्कस करते हैं। तो अभी नवंबर की Current Affairs जो है आने वाली है दोस्तों, उससे भी जरूर से जुड़े। एंड अगर अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें। तो चलिए गाइस, इस वीडियो को इतना ही रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then live your life, live your dreams. Thanks for watching.